bihar में अगर कमर लचकाया तो होगी कार्रवाई। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। पहले पुलिस विभाग में पुलिस, महिला पुलिसकर्मी या फिर कोई भी पुलिसकर्मी का रील्स बनाना या रील्स के गाने पर थिरकना या उसका वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड करना में मनाही थी और अब यही कदम और यही फैसला शिक्षा विभाग की तरफ से उठाया गया है। आपको बताएं तो अब शिक्षा विभाग की तरफ से, यानी शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आई एस अधिकारी एस सिद्धार्थ की तरफ से ये नया फरमान जारी किया गया और ये कहा गया है कि अगर स्कूल के बाउंड्री के अंदर कोई भी शिक्षक या शिक्षिका कमर लचकाते दिख गए तो उन पर कार्रवाई होगी। अगर bihar के शिक्षा विभाग की बात हो रही हो और शिक्षा विभाग की तरफ से शिक्षक शिक्षिकाओं या फिर छात्र छात्राओं पर कोई फरमान ना आए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। अब एक नया फरमान एसीएस एस सिद्धार्थ की तरफ से जारी किया गया है और इसमें यह कहा गया है कि कोई भी शिक्षक या शिक्षिका स्कूल बाउंड्री के अंदर रील्स नहीं बनाएंगे और उस रील्स को अपलोड नहीं करेंगे। bihar के शिक्षा विभाग को सुधारने के लिए शिक्षा विभाग ने एसीएस एस सिद्धार्थ लगातार प्रयास कर रहे हैं। एस सिद्धार्थ के बाद एक कड़े फरमान जारी कर दी गई है जिससे शिक्षा के क्षेत्र में सुधार हो सके। इसी कड़ी में एस सिद्धार्थ ने एक बार फिर एक नया फरमान जारी किया है। इसके जरिए उन्होंने शिक्षकों को चेताया है कि शिक्षक अगर स्कूल परिसर में रील्स बनाते हैं तो उन पर सख्त कार्रवाई होगी। दरअसल bihar शिक्षा विभाग ने राज्य के स्कूलों में अनुशासन और शैक्षणिक माहौल को बेहतर बनाने के लिए कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने स्कूल परिसर में किसी भी प्रकार की गैर शैक्षणिक गतिविधियों पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि स्कूल के बाहर विद्यार्थियों या शिक्षकों को सोशल मीडिया गतिविधियों में शामिल होने की छूट होगी। डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने स्पष्ट कहा है कि स्कूलों में सिर्फ शैक्षणिक गतिविधियां ही होंगी। स्कूलों में डांस, ड्रामा और सोशल मीडिया के लिए रील्स बनाने जैसी गतिविधियों पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई किताबों और पाठ्यक्रम पर जोर दिया जा रहा है। साथ ही बाल अधिकारों के प्रावधानों को भी लागू किया जाएगा और विद्यार्थियों को उन्हें पढ़ने के लिए जागरूक किया जाएगा। एसीएस एस सिद्धार्थ की ने डिजिटल शिक्षा पर जोर देने का आदेश दिया है। दसवीं और बारहवीं कक्षा की परीक्षाओं में कंप्यूटर विषय का प्रश्न पत्र ऑनलाइन देने की योजना बनाई गई है। ये कदम शिक्षा में डिजिटल तकनीक को बढ़ावा देने और छात्रों को डिजिटल युग के ता, साथ तालमेल बिठाने के उद्देश्य से किया गया है। उन्होंने कहा है कि प्रधानाध्यापकों को यह सुनिश्चित करना होगा होगा कि कक्षाएं समय पर शुरू हो और पढ़ाई की गुणवत्ता बनी रहे। अगर किसी शिक्षक के खिलाफ लापरवाही की शिकायत मिलती है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा है कि यदि हेडमास्टर शिक्षकों के लापरवाही के खिलाफ शिकायत करते हैं तो ऐसे में शिक्षकों पर भी कार्रवाई होगी। bihar में लचर शिक्षा व्यवस्था को ठीक करने की कोशिश लगातार हो रही है। इसके पहले भी शिक्षा विभाग के एसीएस रहे थे के के पाठक, वो भी लगातार नए नए फरमान जारी कर रहे थे और उनके नाम से ही bihar में शिक्षा विभाग में हड़कंप सा मचा रहता था, शिक्षकों के बीच भीतर खौफ सा मचा रहता था और अब इस सिद्धार्थ भी कुछ इसी तरह उनके ही पथ पर चल रहे हैं। आपको बताएं तो शिक्षा शिक्षा विभाग के एसीएस सिद्धार्थ ने ये नया और बड़ा फैसला लिया है, जिसमें ये निर्देश दिया गया है कि स्कूल बाउंड्री के भीतर अगर कोई शिक्षक या शिक्षिका कमर लचकाते हुए या डांस करते या रील्स बनाते पकड़ा गए तो उन पर सख्त कार्रवाई होगी। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। आप देखते रहे News4Nation.